नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज 18 बियार जारकंड और मैं हूँ आपके साथ लक्षमी बुलेटिंग के शुरुआत एक बड़ी खबर के साथ सूत्रों के हवाले से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि नीट का पेपर रद्ध हो सकता है सुक्षा मंतरी के स्तर पड़ लेना है फैसला नीट का पेपर लीक हुआ है और एंटिय ने नीट की परिक्षा लेती और आप ये खबर सामने आ रही है कि नीट का पेपर हुआ था वो रद्ध किया जा सकता है यानि कि ये जो एक्जाम ले गए गए थे वो कैंसल हो सकता है सिक्षा मंतरी के स्तर पड़ फैस्ता लेना है नीट का पेपर लीक हुआ था एंटिय ने नीट की परिक्षा ली थी अब एंटिय को लेकर के कई सारे सवाल खड़े हो रहे है कि एंटिय एक फेल बॉडल है इस तरीकी के बात सामने आ रही है और ऐसे में निउस 18 से बोले धर्मिंद्र प्रधान सभी को आश्वस्त करना चाहता हूँ सरकार आपकी है आपके साथ सरकार खड़ी है और किसी भी गड़बडी को बरदाश्त नहीं करेंगे पटना में कुछ गड़बडी सामने आई थी बियार पुलिस ने पकड़ा है उनको एक दो दिन में निर्णायक स्थिती आ जाएगी प्रजा तंत्र में उगली उठाने से नहीं होता लोगों के स्थिती को मैं समझता हूँ एक ही निवेधन करूँगा आप भरोसा रखिए एक भी शात्र पर असब नहीं होगा ये बात कह रहे हैं धर्मेंदर प्रदान जो की सिक्षा मंत्री है सर आपने वादा किया था कि कारवाई होगे और अभी CBI ने केस भी रेजिस्टर किया नेट मामले में क्रिमिनल कॉंस्परेसी और चीटिंग का केस लगाया गया क्या कहना चाहेंगा अब स्टुडेंट से जो लगातार इस खबर पर अपने नजर बनाया हुए ते कि मैं भारत की शिक्षा विभाकी दाइत्तो धरी के नाते मैं सभी को असुस्त करना चाहता हूँ देश की विदयार्थीं को अस्वस्त करना चाहता हूँ इस सरकार आप भी कहें सरकार पारदर शीता के लीए प्रतिबद्ध है सरकार I evidya देफ़ जन्माना चाहती है कि हम कोई भी कड़बडी को ट्रॉल Right नहीं करें वहाँ पे भी आपकी सरकार है, बहुत सारे लोग सवाल पूछ रहे हैं इस पर, देखे ए घटना की तो हमने CBA inquiry जिसकी जोड़ा बड़ा रामिफिकेशन है, भारत की कोई परिक्षिया प्रनाली डार्क नेट में चला जाए, ये गहन अध्यन की बात है, कौन है उसके लिए माफिया लोग उसके पीछे हैं, कौन गुनेगार है, अंदरुनी लोग कौन गुनेगार है, इसको सारे को ढूंडा जाएगा, बाकी नीट को लेके जो कुछ विशंगती आई तो मूलत आई दी ग्रेस मार्क की, ये कोई विशंगती नहीं था, उसको एक प्रस्चिजिरिय इंट्रिपेटेशन कारण कुछ विद्यार्थी को मन में रोज आई, कुछों को केशे ग्रेस मार्क मिल गया, उसके उपर भी पिर जब तहकिक आत हुई, जब पिर एक्सवर्ट कमिटी बटी, फिर री एक्जामिनिशन की बात हो गई, पाठना में गडबडी की कुछ आना में पहुंच जाएंगे. इस प्रकार की इस अभी लोगों की मन में जुस्तिती है, मैं उसको समझता होगा, इसलिए मैं आज की दिनों में एक ही निवेदन करूँगा, आप भरोशा रखिए, एक भी विद्यार्थी की हित्तों को समझोते में नहीं डालेंगे. इस प्रकार की परिक्षियाओं को एंटिये को आधुनिक बनाना है, एंटिये को प्रोग्रिसिव बनाना है, एंटिये में इंटर्नार्थी रिफॉर्म्स की भी आप सकता है. इस बार जो परिक्षियाओं हुएं, उसमें से कुछ विशे को और उजागर किया है, एक अट्रोनोमस बड़ी होने के नाते, उनकी जैसे एकाउंटेबिलिटी, जैसे ट्रांस्परेंसी और आनी चाहिए, उसको ध्यान देना ही पड़ेगा, इसलिए सरकार ने ते किया है, एक कमिटी बनाई जाएकी, विशशग्यों की कमिटी बनाई जाएकी, एक्सपर्स की कमिटी बनाई जाएकी, समाज जिबन की प्रमुख लोग उसमें आएंगे, और एक पारदर्शि तरिके से चीजों को उन्हों रेकोंट करेंगे, इन टिये की स्ट्रक्चर, उनकी functioning, उन की डाटा मेनेजमेंट उनकी ट्रास्परेंची यह सारे विशे को एकाउंटबिलिटी और बढ़े इस प्रकार की रेकोमेंडेशन जल्द ही सरकार उसकी मेंडेट और कमिटी की संभू को गोशित करेगी एक आखरी सवब आप से रहेगा कि राहूल गांदी ने कटाश कर रहा है आपकी सरकार के उपर लगादार वो प्रहार करते है आरसेस और बीजेपी के अजेंडा पे और बहुत सरा लोग भी पुछ रहे हैं विपक्षवां भी कई लोग हैं जो आपके मित्रे वो पेरेंस भी आप उनसे क्या कहना चाहेंगे सर्मोकेपूर तीके मैं आज अभी भावक के नाते एजुकेशन मंत्री के नाते मेरा पहला चींता है मेरे विद्यार्तियों को मैं ऐसे भी कुछ ना प्रभो करूँ ना कहूं कोई अभवा कोई ब्रहमात्मंग या कोई उत्यजना की बाप ना कहूं कि जो उनकी मन को प्रभावित करें जो उनको निश्पक्षेता से दूर ले जाए मेरे दाइत तो है सबको निवेदन करना अब भरोशा रखिये ठीक होगा विल अपर सब्सक्राइब करें अभरोशा रखिया आपके साथ कुछ गलत नहीं होगा और आपको बता दें कि पेपर लिक मामले में गिरफतार है आरूपी एक आरूपी ने अग्रिम जमानत दायर की है और पेपर लिक में 13 आरूपी गिरफतार है शास्तिनगर पुलिस ने गिरफतार किया था इनको तो आपको बताते चलें कि आज सुनवाई होनी है और जो गिरफतार है वो बेउजेग में बंद है सभी आरूपी आपको बता दे चलेंगी पटना में आप अर्जिला और 17 नियाई दीश पांच की अदालत में आज सुनवाई होनी है और जमानत याची का को लेकर के आज सुनवाई होगी और जाना जानकाई देंगे नियूज दीन समवाद आता अमित हमारे सा जुड़ रहा है अमित देखे नीच पेपर लीक माबले में क्या कुछ अब डेट है वो आप से जानना चाहेंगे आज सुनवाई भी होनी है इसको लेकर क्या कुछ जानकारिया मिल रही है देखे आज बिलकल यह सुनवाई होनी है और थोड़ी दिर में जब बेचे गा अपर मुक्ण नियादीस पाँच के आदालत ने यह सुनवाई होनी है तो जैसी नियादीस बेचे बातेंगे तो उसके बाद यह सुनवाई जो हो सकती है और कहा जा रहा है कि पहले हाथ में ही यानि की फर्स्ट हाथ में ही जो है वो सुनवाई होगी और सुनवाई के दौरान जो 13 आरोपी समित एक अन्ने है और सुनवाई के बाद कोट क्या निर्ने लेता है ये बहदनाद पून होगा क्योंकि इससे पहले भी ये तमाम 13 आरोपी जिने सास्तिनेकर फुलिस ने नीट पेपर लिक मामले में गरिश्टार किया था जिनोंने अपना गुना भी सुकारा है कबूल किया है जिसे लगतार न जब इन लोगों ने जिबानों की आजका लगाई थी तो कोट में खारिश किया था उसके बाद अपर मियादीस पहांच के आदालत में इन लोगों ने दर्वाजा खटाया है जिसके आज सुनवाई होगी तो इस पर नजर होगी हमारी और हम दर्सकों को बताएंगे भी पर प्वस्त करते वे काई कि चिंता करने वाली बात नहीं है इसका असर जो है वो बच्चों पर नहीं पड़ेगा तो क्या सिक्षा मंतरी के आश्वासन के बाद इसका असर देखने को मिल रहा है ठीके सबसे एहम बात है कि धर्बेंद प्रधान बेहत सुल्जे हुए लिता है और अपने विवाग की जिमारियों को वो वकुभी मानते हैं और उसका निर्वाहन भी करते हैं इस मामने को लेकर करें जब यू यू जांच कर रही है तो यू यू के जो सिर्ष अधिकारी है एड़ी जी नहीं रसनें खान उन्हों उन्होंने जो है धर्बेंद प्रधान ने दिल्ली बुलाया और इसके बाद यह अब तक की जो अनुसंधान हुए थे सारे पेपर लेकर करके कल दोबर बाद जो है वो दिल्ली पहुंचे और वहां पहुंच करके धर्बेंद प्रधान से जो है उनकी मिल्कात हुई उनके इस मिल्कात के दौरान जो है एंटिये के एक सिर्ष अधिकारी भी मौजिद थे जो हमारे आला अधिकारी जो है फुलि लिक का मामला उससे अनुसंदान से जुरी हुए हर बारिज्यों को धर्मिन परदान में समझा और समझने के बाद उन्होंने ये भरुसा दिया है कि मिश्ची तोर पे बच्चों के भविश के साथ खिलवार नहीं किया दिया जाएगा और जो भी गुनेगार हैं वो सलाकों के पीछे जाएंगे उन पर करवाईयां की जाएगी किसी को बक्सा नहीं जागा और उन्होंने जिम्मवारी भी ली है सबसे महत्मुन बात है कि धर्मिन परदान ने खुद इस पास की जिम्मवारी ली कि पेपर जो है वो उसमें गर्वरिया हुए लिक हुआ है और अब उसस ने लें लेंगेच की पर्लामंति भी बाहर रहे है दिस से तो यसली पर्लामंति लेकिन अभी भी जो शेष अधिकारी है जो शेयर नेता है वो पेपर लीक कि बाद को स्विकार नहीं कर रहे है हां कुछ गरबड़यां जरूर हुई है कुछ उधार की अवशकता जरूर है अभी भी ग्रेस मार्क्स की बात की जा रही है लेकिन पेपर लीक हुआ है ये अड्रस नहीं कर रहे हैं तो जो सुनवाई होगी सुप्रीम कोट में वो आठ तारिक को होगी तो उसके बाद क्या डिसिजन होता है वो देखने वाली बात होगी लेकिन अभी जो खबर सामने आ ये जो सूत्र हमारे ये बता रहे हैं कि रद्द किया जा सकता है ये परिक्षा इससे जुड़ी क्या जानकारिया आपके पास बहुता तरीके से लेकर आगे बढ़िए चो कि आर्थ तारिक को इस बांद की सुमाई भी है तो जाहिर से बात है कि आर्थिक प्रद्द काई जो है हर पाहलू को सुप्रिम कोट में भी रखेगा और चुकि हमने पहली कहा कि परदान मंचुच की बाहर है तो जासी परदान ब्रदान में तो जाहिए जान्ठावर के प्रदान को ही ने और जो सुर्थ रहे हैं कि पूरी संभावना है कि नीट का जो पेपर है वो रद होगा और बच्चु के जो विश्ण है के साथ खिलवार नहीं किया देना चाहती है सरकार केंसरकार तो जाहिर बात है कि ऐसे में जो पेपर है वो रद्ध हो सकता है यह बाते कही जा रही है दिकारिक सोर्सिस के हिसाब से और यह भी कहा जा रहा है कि अगर रहनमेंट परदांस यह निमने में लेते हैं तो फिर परिक्षार में जो सिकंदर है या फिर बाकी जो दूसरे लोग इसमें सामिल थे अमित आनंद हो या फिर निटिस कुमार हो यह तमाम जो लोग है वो सिर्फ एक मोहरा है आका जो है वो कहीं और बैठा है और वहां से वार्ट से चरिए यह पेपर जो है वह इन लोगे बाद परिक्षार और उसके बाद इसके एंसर सिट भी मोहिया करा गया है और देखे पटना पुलिस को दिये बयान में अपना गुना स्विकार करा है और परिक्षा से पहले नीट के प्रशन पत्र और उत्तर रटवाए गए थे ये बात उन्होंने कबूला है जो प्रशन पत्र प्राक्त में रटवाए गए थे सुभए परिक्षा में वही प्रशन आये थे आयूश ने काये कि पापा फोन कर कोटा से उनको बुलाया पापा ने और आयूश के पिता अखिलेश कुमार ने भी अपनी स्विक्रित बयान में अपना अपराद जो है वो स्विकारा है अखि पुलिस सूत्रों से मिली बड़ी जानकारी बता रहा है यूश के निशाने पर आये दो सेटर अतूल वत्स है और अंशुल सिंग है सेटर दोनों सेटर वैशाली जिले के रहने वाले है अनुसंधान के दौरान दोनों के नाम सामने आये यूश फिलाल मामली के जाज़ पर जबाने का ये लोग काम करते हैं और इस तरीके से ये नेक्सस चलता है तो कि नितीश कुमार ने भी कबूल कर लिया है अपने गुना को और सिकंदर प्रसाद यदुवंद्यू के साथ में इनकी दोस्ती थी ये भी बात उनोंने कबूला है और किस तरीके से ये पेपर लीक खरवाते थी और कितना ये लोग रकम वसूलते थे इसकी भी बात उनोंने कबूल किया है और जो जानकारी मिली है उसके अनुसार 30 से 32 लाक में सेटिंग की थी इनोंने नीट परिश्य पर विपक्ष के सवाल पर उपमुख्य मंतरी समराख चोधरी ने निशाना साधा है समराग चौधरी ने का है उपमुख्यमंतरी विजय कुमार सिन्हा ने नीच को लेकर तेज़स्वी पर जो सवाल उठाए है उसका जवाब आरजजडी को देना चाहिए आरजडी सांसद मनुझ जा के बयान पर डिप्तिसियम विजय सिन्हा ने पलटवार किया उन्होंने कहा कि वपद के लिए पैर पकरने वाले लोगों में नहीं है विजय सिन्हा ने कहा है कि वो सम्मान के लिए सो अभिमान नहीं छोड़ेंगे उन्होंने कहा है कि तेज़स्वी यादव सोनी का चमच लेकर के जन्म लिये हैं और हवा में उड़ने वाली लोग धरातल पर तिक नहीं बात हैं मनोज जाजी का विद्वान आदमी है उनकी विद्वता प्रकट होते रहती है लेकिन मैं बता दूँ कि पद के लिए पहर पकरने वाले हम लोग नहीं है हम लोग सम्मान के लिए सोहिमान छोड़ने वाले नहीं है और सामाजिक तानावाना में जातिय उनमाद पैदा करने की मानसिक्ता जिस राजत के गोद में बैठ कर वो गरहन किये हैं उससे मुक्त हो जाए बंदुवा मजदूरी करने वाले लोग नो समाज के ही तैसी है नो रास्ट के ही तैसी है सच को स्विकारने की ताकत रखे है नीट परिक्षा दांदली को लेकर के आई दिन नए खुलासे हो रहे हैं बिहार सरकार की और से गंभीर आरोप जिस तरीके से आरजुडी नेता तेजस्वी यादव की खिलाफ लगाए ज़ा रहे हैं उसने बिहार के सियासत को बेहत गर्मा दिया है जादव के आप सची प्रीतन कुमार एनचाई गेस्ट हाउस में सिकंदर कुमार जादवेंदू के लिए कमरे की बूकिंग कराने के लिए फोन आया था देश की प्रतिष्टित मेडिकल की परिक्षा नीट में धांदली का खुलासा आए दिन हो रहा है जाच के नए दाइरे बढ़ रहे हैं तो परिक्षा में धांदली को लेकर सियासत भी बेहत तेज है आरोप प्रत्यारोप के बीच नीट परिक्षा का मामला उलजता जा रहा है बिहार सरकार की और से डिप्टी सियम विजय सिन्हा ने बेहत कंभीर आरोप आरजेडी नेता तेजस्वी आदब पर लगाया है गुरुबार को विजय सिन्हा ने प्रेस कॉन्फरेंस कर कहा कि आरोपी सिकंदर यादवेंदू का संबंद तेजस्वी यादव के पियेस प्रीतम से है उसी ने दबाव डाल कर गेस्ट हाउस का कमरा बुक कराया था कि एक मई को तेजस्ची जादव के आप सचीव प्रीतम कुमार के मुबाइल नंबर सेबन फोर डबल एट जीरो सिक्स वन एट वन थिरी से रात्री नौ बजकर साथ मिनट में पत्थ निर्मान विभाग में कार्जरत परदीब कुमार के मुबाइल नंबर 94, 36, 49, 24 पर एनचाई गेस्ट हाउस में सिकंदर कुमार जादवेंदू के लिए कमरे की बुकिंग कराने के लिए फोन आया था विजे सिना ने अपने प्रेस कॉनफरेंस में परदीब कुमार को भी सामने लाया परदीब पथ निर्माण विभाग के करुचारी हैं इनी के मॉबाइल परतेजस्वी आदव के पीएस प्रितम ने एनच एआई के गेस्ट हाउस में कमरा बुक कराया था वो भी नियम का पालन किये बगैर इसके लिए सुप्रिटेंडिंग इंजीनियर को भी सस्पेंट किया गया है नीट परिक्षा में हुई धांधली पर बीजेपी के गंभीर आरोपों पर आरजेडी के नेता हमलावर है नीट परिक्षा रद करने की मांग की जा रही है बीजेपी पर आरोप लगा रहे हैं कि वो बेवज़ा मुद्दे से ध्यान भटकाने की कोशिस कर रही है नीट एक्जाम में धांधली को लेकर जिन चारों आरोपियों को ईयो यू ने पकड़ा है उन्होंने अपना जुर्म भी कबूल कर लिया है इनमें गया का रहने वाला मास्टर माइंड नितिश कुमार समस्तिपूर का रहने वाला अनुराग यादव मुंगेर का अमित आनंद और समस्तिपूर का रहने वाला सिकंदर यादवेंदु शामिल वैसे जाच अपनी जगा जारी है पर आरोपों की जड़ी जिस तरह से बीजेपी की ओर से लगाई जा रही है उसने परिक्षा में हुई धांदली के मुद्दे को बेहत गर्मा दिया है केंद्रिय जाच अजनसी एडी के ओर से करीब 2000 करोड के बैंक लोण गुटाले में देश बर में सर्च ओपरेशन चलाया जा रहा है पूरे देश में करीब 18 लोकेशन पर छापे मारी की जा रही है जे वियल एग्रोड नामकी कमपनी से जुड़े निडेश को सहित आनिया आराउप्यू के लोकेशन पर छापे मारी जारी है जाच अजनसी के सूत्र के मताबिक बेहार के दो लोकेशन बनारस के 6 लोकेशन पर और कोलकाटा के 5 लोकेशन पर छापे मारी की जा रही है और इसी के साथ बुलेटिन में इतना ही चलते चलते एक रज़र अटलाइंस में